मैंने पाकिस्तान में तीन महीना यातनाएं झेली, तीन महीने सैनिक आज हिंदुस्तान की सड़कों पे आज मुझे ये दिन देखना पड़ रहा है कि एक कटोरा लेके और बाद में एक तिरंगा लेके न्याय की भीख मांग रहा हूँ सरकार से भी और पूरे लोगों से। महीना इक्कीस दिन यातनाएं झेली, मानसिक शारीरिक हर जगह से मुझे प्रताड़ना किया गया पाकिस्तान में और अंधेरी कोठरी में रखा गया। क्या इसीलिए मुझे आज ये दिन देखना पड़ रहा है कि एक हाथ में तिरंगा और एक हाथ में कटोरा लेके हिंदुस्तान की सड़कों पे मैं न्याय की भीख मांग रहा हूँ? देश के लिए मैंने इतना बर्दाश्त किया और वही चीज़ मैं न्याय की भीख मांग रहा हूँ।
न्याय को लेकर दो फौजी जो है सड़कों पर कटोरा लेकर निकले हैं और न्याय की गुहार लगा रहे हैं। तस्वीर देखिए, ये फौजी हैं और ये कटोरा लिए हैं, ये आप पढ़ पा रहे होंगे, न्याय की भीख दो। न्याय की भीख मांग रहे हैं, फौजी हैं। भाई आप फौजी हैं और न्याय की भीख मांग रहे हैं।
बिल्कुल सर, हमारे साथ जब अन्याय हो रहा है तो न्याय की भीख मांगेंगे हम।
क्या ऐसा हो गया चन्नू जी आपके साथ?
मैं 2016 में पाकिस्तान में पकड़ा गया, उसके बाद मुझे भारत सरकार ने लाया, मैं शुक्रगुजार हूँ।
शॉर्ट में बोलो देश की सुरक्षा।
पर उसके बाद मुझे अधिकारी द्वारा शोषण किया गया और आज जो देश के साथ सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और जवानों की जो हत्याएं हो रही है, जो शोषण हो रहा है, वो रोका जाए, इसीलिए हम न्याय की भीख मांग रहे हैं।
क्या होता है ऐसा, क्या आप लोगों के साथ हुआ है?
अभी बताओ, जब मैं ग्यारह साल सर्विस कर लिया देश के लिए और आज मुझे घर भेज दिया जा रहा है, क्यों भेजा जा रहा है? ये शोषण नहीं तो क्या है?
कोई वजह?
वजह वही बताओ, अधिकारी ने बताए ना, अधिकारी बताए, जांच बताए, जांच आ, वही पनिशमेंट देने वाले बैठे, वही जांच करने वाले बैठे और वही घर भेजने वाले बैठे। हम तो न्याय ही मांग रहे हैं ना। जो शोषण किया जाता है अधिकारी द्वारा बार बार।
ये क्या शोषण था पाकिस्तान में घुसकर?
ये
हम्म, ये एक बार दिखाना चाहेंगे, ए मेरे वतन के लोगों, पाकिस्तान में घुसकर मारकर हिंदुस्तान का झंडा फहराने वाला मैं जवान चंदू चौहान आज चाय बेचने वाले के राज में एक हाथ में कटोरा दूसरे हाथ में तिरंगा लेकर अपनी अपने ही हिंदुस्तान की सड़कों पर न्याय की भीख मांग रहा हूं। वही पाकिस्तान से आने वाली सीमा हैदर को चाय बेचने वाला नौकरी और टिकट दे रहा है। क्या यही इंसाफ है? ये दर्द इन, ये जो चंदू हैं इनका है।
जी बिल्कुल, आज मुझे मैंने पाकिस्तान में तीन महीना यातनाएं झेली, तीन महीना इक्कीस दिन यातनाएं झेली, मानसिक शारीरिक हर जगह से मुझे प्रताड़ना किया गया पाकिस्तान में और अंधेरी कोठरी में रखा गया। क्या इसीलिए मुझे आज ये दिन देखना पड़ रहा है कि एक हाथ में तिरंगा और एक हाथ में कटोरा लेके हिंदुस्तान की सड़कों पे मैं न्याय की भीख मांग रहा हूँ? देश के लिए मैंने इतना बर्दाश्त किया और वही चीज़ मैं न्याय की भीख मांग रहा हूँ।
पाकिस्तान की कैद में आप कैसे आए थे, कब आए थे, क्या वजह रही है?
2016, 2016 में आपने सुना था सर्जिकल स्ट्राइक हुआ करके, उस टाइम पे, उस टाइम पे पकड़ा था मुझे पाकिस्तान ने।
हम्म, कैसे आप चले गए थे, एलओसी पार कैसे कर लिए थे?
जब अपनी माँ की इज्जत लूटी जा रही हो तो बेटा बाप से परमिशन लेगा क्या सर? बताओ। जब अपनी माँ की इज्जत लूटी जा रही हो, बेटा बाप से परमिशन लेगा क्या?
एक हेमराज।
और जब हमारे यमराज करकराज जिसकी गर्दन काट दी गई थी, ये सारी चीज़ों को सोचो आप थोड़ा।
हम्म, कहा जाए आपका खून खौल गया था और बिना अनुमति के अधिकारियों क्या पाकिस्तान की बॉर्डर क्रॉस।
कौन बोला? बिना अधिकारी का कौन बोला?
यही तो जांच का विषय है।
यही तो जांच का विषय चल रहे, यही तो जांच चाहते हैं हम कि कैसे गया था बिना अधिकारी।
हम्म।
मेरे पास ए के फोर्टी सेवन राइफल और एक सौ अस्सी राउंड लेके मैं गया हूँ, तो मैं ड्यूटी पे नहीं था क्या?
हम्म।
कहाँ से आई मेरे पास ए के फोर्टी सेवन राइफल, कहाँ से आई एक सौ अस्सी राउंड? आप बताओ।
जब पाकि-, जब पाकिस्तान की कैद में आप आए थे, क्या उस दौरान मुठभेड़ भी हुई थी, ऐसा कुछ हुआ था?
वही अधिकारी बताए मुझे। तो वही तो बोल रहा हूँ मैं, जब अपने भारत माँ के ऊपर कोई कुछ चीज़ होती है तभी तो कुछ होता है।
जब आप एलओसी पार किए थे मुठभेड़ हुई थी आपसे पाकिस्तानी सैनिकों के बीच में?
तो सबके साथ होती है सर।
हाँ, तभी तो बोल रहा हूँ, सबके साथ ही होती है वो।
अभी हेमराज का गर्दन काटा गया,
फिर कैसे कैद में आ गए थे?
हेमराज का गर्दन काटी थी, वहाँ पे मुठभेड़ नहीं हुई, वहाँ पे गर्दन पोस्ट में से काट के ले गए वो आतंकवादी।
उस टाइम पे हमारी गवर्नमेंट ने कहा था, उस टाइम पे हमारी गवर्नमेंट ने कहा था कि एक सर के बदले हम दस सर लाएंगे।
हम्म।
और आज वही देखिए, एक सर की गर्दन बोल रहे थे ना उस टाइम पे हेमराज, आपने न्यूज़ सुना था, उसकी फैमिली को आज नोटिस दे के घर पे भेज दिया है, क्वार्टर खाली करवा लिया है। जिसकी गर्दन काटी थी ना हेमराज करकराज की, वही फैमिली के पास जनरल गए थे वहाँ पे, बोला ये हमारा परिवार रहेगा, हम उसके साथ रहेंगे। आज उसी फैमिली को दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। कोई मीडिया टेलीविज़न चैनल एक भी नहीं दिखाना चाहता, एक सच्चाई है ये। एक जवान मरता है ना, दूसरे दिन उसकी मीडिया कोई नहीं पूछता सर। ये डॉक्यूमेंट में बोला जाता है कि इतना पैसा दे रहे, इतने कर रहे, झूठ रहता है। मीडिया बिक चुकी है। हम चाहते हैं कि देश की सच्चाई हम बताएं, इसीलिए लोगों को बता रहे।
कहाँ कहाँ अभी तक आप गुहार लगा चुके हैं?
रक्षा मंत्री से लेकर प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, इनको पत्र व्यवहार में करता ही रहा हूँ जब से पाकिस्तान से आया तब से। टॉर्चर ही हो रहा है मेरे साथ। सात साल मैं शोषण से पीड़ित हूँ। ग्यारह साल सर्विस करने के बाद आज मुझे घर भेजा जा रहा है जानबूझकर अधिकारी द्वारा कि मेरा पेंशन का जब टाइम आया उन्होंने जानबूझकर मुझे घर भेजा। मेरा, मुझे बताओ कि मैं पाकिस्तान से आने वाली एक सीमा इधर आती है, उसको नौकरी की ऑफर मिलती है और उसको टिकट तक दिया जाता है, और एक ऑफिसर अभिनंदन जो दो दिन में आता है उसको मेडल दिया जाता है, और वही सैनिक, एक सामान्य सैनिक सिर्फ तीन महीना इक्कीस दिन सजा काटता है देश के लिए, और उसके बाद शोषण किया जाता है उसको, और उसके बाद ग्यारह साल बाद उसको घर भेजा जाता है। और वही सैनिक आज हिंदुस्तान की सड़कों पे, आज मुझे ये दिन देखना पड़ रहा है कि एक कटोरा लेके और बाद में एक तिरंगा लेके न्याय की भीख मांग रहा हूँ सरकार से भी और पूरे लोगों से। क्या आपको अच्छा लग रहा है सुनते हुए? मेरे को एक एक मिनट के लिए ऐसे दर्द होता है सर अंदर, जो शोषण से पीड़ित हो रहे हैं हम जवान। एक उन्नीस सौ पचास के एक्ट के तहत जवान को आज भी पनिशमेंट दिया जा रहा है ब्रिटिश लॉ के तहत। जो अधिकारी अपनी मर्जी से पनिशमेंट देंगे, कुछ भी दे देंगे। क्यों हो रहा है हमारे साथ ये? सरकार क्यों नहीं ध्यान दे रही है इसके ऊपर? जवान बाहर की लड़ाई कम मर रहे, अंदर ही ज़्यादा मर रहे, सुसाइड और मारा या हत्या किया जा रहा है जवानों की अंदर। क्यों हो रहा है सर ये? क्या ये बोलना अपराध है? आप बताओ, जब अन्याय हो रहा है वो बोलना अपराध है देश में?
कब आपको अब कहा जाए बाहर निकाला गया फौज से?
एक डेढ़ महीना हो रहा है मुझे आज घर भेजा गया। उसके लिए मैंने कई आवेदन दिए, लोकशाही का मार्ग अपनाया। मैं कलेक्टर पंद्रह अगस्त तक में, पंद्रह अगस्त जो था उस दिन भी मैं अनशन पे बैठा था। वहाँ पे हमारे पालक मंत्री आए थे, पर जवान की बात सुनने के लिए कोई नहीं आया सर। मीडिया पूरी छुपा दिया।
हम्म।
बताओ सर, उससे मैं आंदोलन करता रहा, कंदर करता रहा। फिर बाद में हरिंदर भाई ने मुझे संपर्क किया, हमने उनसे संपर्क किया, हमारा दोनों के बात हुआ। ये भाई छः।